हेलो एवरीवन गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं राहुल अग्रवाल, सफल बैच फॉर CUET में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि भाई जो तीन challenges और चार 4 problems जिसके बारे में बार-बार डिस्कस किया जाता है ना चैप्टर नंबर वन में, जिसका नाम है challenges of nation building. Okay, तो ये एक छोटा सा शॉर्ट सेशन होगा जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि तीन challenges क्या थे और चार 4 problems क्या आई पार्टीशन के समय। ठीक है, तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने political science के लेक्चर्स अभी तक फॉलो नहीं किए हैं, cuet wallah यूट्यूब चैनल में जाके प्लेलिस्ट बनी हुई है political science की अलग से, सारे सेशंस आपको लाइन से देखने हैं, कुछ भी मिस नहीं करना है गलती से भी। अगर political science में अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं और रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज का हिस्सा बनना है तो आप इन सेशंस को कभी भी मिस नहीं कर सकते। ठीक है, सो दोस्तों भारत जब 1947 में आजाद हुआ तो तीन मेजर challenges हमारे सामने थे। ठीक है, और वो तीन challenges क्या थे, आइए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको यहां पे बता देता हूं। सबसे पहला चैलेंज था कि भाई the first and the immediate challenge was to shape a nation that was united and yet accommodative of the diversity. तो बेसिकली भारत हमेशा से अपनी डाइवर्सिटी के लिए जाना गया है, है ना। हमेशा से भारत को देखा गया है कि भाई यहां पे तरह-तरह के भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं, अलग-अलग त्योहार मनाने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, अलग-अलग कपड़े पहनने वाले लोग रहते हैं। तो हर एक चीज जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा डाइवर्स है। आप देख लो इंडिया में, उड़ीसा में चले जाओ, केरला में चले जाओ, महाराष्ट्र में चले जाओ, आपको इंटायरली डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स मिलेंगे। ठीक है, तो जब देश आजाद हुआ तो हमारे सामने, हमारे सामने इसका मतलब है कि हमारे देश के उन नेताओं के सामने जिनके पास डिसीजन मेकिंग पावर थी, उनके पास सबसे बड़ी समस्या ये थी कि देश को एकजुट रखना है। ऐसा ना हो जाए कि केरला वाला कह रहा है कि मुझे अपना अलग देश चाहिए, उड़ीसा वाला कह रहा है कि मुझे अपना एक अलग देश चाहिए, कश्मीर वाला कह रहा है कि मुझे अपना एक अलग देश चाहिए। वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर वैसा हो गया तो फिर उस आजादी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा जिसके लिए इतने सालों से हम लड़ाई कर रहे थे। फिर फायदा क्या, आजाद तो हो गए बट बिखर गए, टूट गए, अलग-अलग हिस्सों में बंट गए। ठीक है, ऑलरेडी पाकिस्तान तो बन ही चुका था, तो ऑलरेडी देश का एक हिस्सा, चाहे वो कितना ही बड़ा हो या कितना ही छोटा हो, लैंड के हिसाब से अलग तो हो ही चुका था। ठीक है, तो हम नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान के अलावा भी और भी कोई भी हिस्सा हमसे दूर हो। ठीक है, तो सबसे बड़ा चैलेंज था देश को एकजुट रखना।
ठीक है, और ये चैलेंज कैसे पूरा हुआ, इसके लिए आपको चैप्टर वन का वीडियो देखना पड़ेगा, जिसमें हमने डिस्कस किया है कि कैसे सारे प्रिंसली स्टेट्स को हमने इंटीग्रेट किया, एकजुट किया, तब जाके भारत निर्माण हुआ। तो सबसे पहला चैलेंज क्या था, मेरे साथ बोलो। सबसे पहला चैलेंज था देश को यूनाइटेड रखने का, एक ऐसा भारत बनाने का जो कि डाइवर्स भी हो और यूनाइटेड भी हो। दूसरा challenge, the second was to establish a democracy. ठीक है, तो बेसिकली देश में लोकतंत्र स्थापित करने का चैलेंज था सबसे बड़ा, हम कह सकते हैं, क्योंकि जनता इतने सालों से वेट कर रही थी कि कब हमारा खुद का देश होगा और हमारे लोग, हमारे लोग देश की पॉलिसीज बनाएंगे। कोई लंदन में बैठा हुआ हमारा फैसला नहीं करेगा, हम खुद हमारा फैसला करेंगे। तो अब हमारे सामने ऑप्शन ये थे कि या तो हम डेमोक्रेसी के रास्ते पे चले जाएं, या तो हम तानाशाही वाले रास्ते में चले जाएं और ये डिक्लेयर कर दें कि भाई जो हम कहेंगे वही होगा। तो दूसरे वाले तानाशाही वाले रास्ते में दिक्कत क्या आती? उसमें दिक्कत यह आती कि जनता को लगता कि एक अंग्रेज चले गए तो दूसरे आ गए, भाई जनता को तो कोई सुख नहीं मिलता। इसीलिए यह बहुत जरूरी था कि देश में डेमोक्रेसी स्टैब्लिश की जाए, देश की जनता को यह भरोसा दिलाया जाए कि अगर आप चाहो तो आप भी देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बन सकते हो, देश के सर्वोच्च पद पे आप भी पहुंच सकते हो। अगर आपने मेहनत की है उसके लिए तो आपको भी मौका जरूर मिलेगा। और ये सारी चीजें एक डेमोक्रेसी वाले सिस्टम में ही पॉसिबल है। तो इसके लिए दो से सवा दो साल लग गए, लगभग तीन साल लग गए, देश का कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया गया और यह डिक्लेयर किया गया कि भारत एक ऐसा देश होगा जहां पे जनता देश की सरकार को चुनेगी। और इसके लिए 1950 में, 1950 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बनाया गया। और वो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया था वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थी, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को यह पावर दी थी कि आपको भारत में चुनाव कराने हैं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने हैं, आपको देखना है कि किसी भी तरीके की पार्शियलिटी ना हो किसी भी इलेक्शन में। ठीक है, तो ये थी दूसरी बड़ी समस्या। और इस समस्या को सॉल्व करने के लिए 1951-52 में देश का पहला जनरल इलेक्शन कराया गया, जिसे देश का पहला लोकसभा चुनाव भी हम कहते हैं। और कांग्रेस पार्टी उसमें काफी ज्यादा मेजॉरिटी में जीत के आई और कांग्रेस की सरकार बनी। जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री बने।
तो ये था दूसरा चैलेंज, और ये चैलेंज भी कैसे सॉर्ट हुआ है ये हमने देखा है चैप्टर नंबर टू में, जिसका नाम है era of one party dominance. तो वो भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। बेसिकली ये सेशन आपको रिवाइज कराने के लिए है कि भैया ये थे तीन चैलेंजेस और ये थी चार समस्याएं। तीसरा चैलेंज था to ensure the development and well being of the entire society and not only of some sections. तो तीसरी समस्या थी दोस्तों ये इंश्योर करना कि भैया लोगों के पास खाने के लिए पेट में कुछ है या नहीं। देश को यूनाइटेड तो रख लिया, देश में लोकतंत्र स्थापित कर दिया, देश में चुनाव करवा दिए, लोगों ने वोट भी दे दिया, अब लोगों के खाने पीने का भी देख लो भाई, भूखे मर रहे हैं लोग, उनके पास कुछ खाने पीने के लिए है भी या नहीं। तो उसके लिए देश की जो इकोनॉमी है, देश की जो अर्थव्यवस्था है, उसको भी तो सेट करना पड़ेगा। ये भी तो देखना पड़ेगा कि लोगों के पास कमाने धमाने के साथ साधन है या नहीं, लोग क्या काम करेंगे, देश की नीति कैसी होगी, हम हमें कैसा भारत आगे बनाना है जो कि ग्रोथ करे। भाई वो एक ऐसा दौर था जब हर कोई कहता था कि अमेरिका, यूरोप, वहां के जो कंट्रीज हैं, उधर के जो देश हैं वो बहुत ज्यादा डेवलप्ड हैं, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा तरक्की हो गई थी, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आ गया था, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रियां बन रही थी, ठीक है। तो वहां वाले लोग हमारे साइड से बहुत ज्यादा डेवलप्ड थे, ठीक है। तो जनता चाहती थी कि भारत भी ऐसा बने, भारत भी डेवलप्ड हो। तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई हमारी सरकार के ऊपर, और सरकार ने प्लानिंग कमीशन बनाया 1950 में, और यह तय किया कि देश जो है वो पांच ईयर प्लान्स के हिसाब से चलेगा, पंचवर्षीय योजना बनाई जाएगी और यह डिसाइड किया जाएगा कि अगले पांच सालों में हमें ऐसा करना है, फिर उसके अगले पांच सालों में हमें ऐसा करना है, तो अलग-अलग फाइव ईयर प्लान्स बनाए जाएंगे। तो ये सारी चीजें डिसाइड हुई। ये था तीसरा बड़ा चैलेंज जो कि हमारे सामने था, ठीक है। तो I hope कि तीन चैलेंजेस क्या हैं ये तो सबको यहां पे क्लियर हो गए। अब चार समस्या क्या आई, 4 problems जो थी वो पार्टीशन की थी। आपसे पूछा जा सकता है कि भाई four problems, what were the four problems of partition. भाई ये तो तय हो गया कि पाकिस्तान बनेगा और इंडिया बनेगा। मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग अड़ी हुई थी, उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया था कि two nation theory, two nation theory उन्होंने डिक्लेयर किया। टू नेशन थ्योरी में उन्होंने ये बोला कि भैया हिंदुस्तान में दो तरीके के लोग रहते हैं, एक हिंदू एक मुस्लिम, और दोनों एक देश में नहीं रह सकते। मुस्लिम्स के लिए अलग देश चाहिए, हिंदूज के लिए अलग देश।
और फिर ये लड़ाई खींचते खींचते अल्टीमेटली पाकिस्तान बना के ही मानी। लेकिन क्या ये इतना आसान था कि भाई बस बोल दिया हिंदू इंडिया में रहेंगे, मुस्लिम पाकिस्तान में रहेंगे, क्या ये इतना इजी था? था क्या? बिल्कुल भी नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि सबसे पहली प्रॉब्लम थी कि कोई भी भारत में ऐसा एरिया नहीं था जहां पे सिर्फ मुसलमान रहते हो, या फिर ऐसा एरिया जहां पे सिर्फ हिंदू रहते हो। भाई अगर ऐसा होता कि एक जगह है जहां पे सारे मुसलमान रहते हैं, तब तो बहुत आसानी से उस एरिया को काट दो और वो पाकिस्तान बन गया। बट ऐसा तो था नहीं ना, और आज भी नहीं है। आज भी भारत में ऐसा नहीं है कि एक ऐसा एरिया निकाल के बता दो जहां पे सिर्फ हिंदू रहता है, यहां पे, या फिर जहां पे सिर्फ मुसलमान रहता है। भाई हर जगह आपको हिंदू मुस्लिम दोनों मिलते हैं, वही उस समय था। तो ये बहुत बड़ी समस्या आई कि कैसे अलग करें, कैसे अलग करें, कौन से एरिया को पाकिस्तान बनाया जाए, कौन से एरिया इंडिया रहेगा। तो ये सबसे बड़ी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। खुद इमेजिन कर लो आप, खुद इमेजिन कर लो कि चलो आज अगर, आज अगर कोई बोले कि इंडिया में हिंदू एरिया अलग करना है, मुस्लिम एरिया अलग करना है, कैसे होगा? पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि हर जगह हर कोई रह रहा है। भाई किसी चौक में दस हिंदू या पांच मुसलमान रह रहे हैं, तो किसी चौक में पांच हिंदू दस मुसलमान रह रहे हैं। कैसे अलग कर दोगे इतने आसानी से? तो ये सबसे बड़ी समस्या उस समय आई। तो फिर ये डिसाइड हुआ, जब ये समस्या आई कि भैया जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज हैं वो पाकिस्तान बनेंगे, तो फिर इसके लिए जो वेस्ट साइड था और जो ईस्ट साइड था वहां पे ज्यादा मुसलमान थे। तो इसीलिए आज हम जो पाकिस्तान देखते हैं हमारे वेस्ट में, और इधर जो पाकिस्तान था हमारे ईस्ट में, जो आज बांग्लादेश है, ठीक है, उन एरियाज को अलग किया गया। तो अब समस्या क्या आई? समस्या ये आई कि जिन एरियाज को अलग किया गया कि भाई यहां पे मुस्लिम बहुत ज्यादा रहते हैं, वहां के हिंदू फंस गए। उनका कहना है कि हमें पाकिस्तान में नहीं रहना, उनको रातों रात वहां से इंडिया आना पड़ा। और जो इधर इंडिया में मुस्लिम रह गए, जिन्हें पाकिस्तान जाना था, उन्हें रातों रात पाकिस्तान जाना पड़ा। तो अब आप इमेजिन कर लो वो सिचुएशन पार्टीशन की कैसी रही होगी। उधर से इधर, इधर से उधर लोग जा रहे हैं। और आपने वीडियोस देखे होंगे, फोटोज देखी होंगी, गदर मूवी देखी होगी कि कैसे ट्रेन में लोग कट रहे हैं, मर रहे हैं, अत्याचार हो रहे हैं और पता नहीं क्या क्या हुआ। आपको रातों रात बोल दिया जाए कि अब ये आपका देश नहीं है, अब आप डिसाइड कर लो कि यहीं रहना है या फिर वहां रहना है जहां पे आपका रिलीजन मेजॉरिटी में है। तो अब आप क्या सोचोगे?
रातों रात काम धंधा घर बार छोड़ के चले जाना आसान होता है क्या? बिल्कुल भी नहीं होता। और उस समय तो कोई ट्रैवलिंग के ऐसे साधन भी नहीं थे कि भाई चलो दो मिनट में ओला कर लिया और निकल गए। कुछ था उस समय? बैलगाड़ी में पांच पांच दिन लग जाते थे दस दस किलोमीटर जाने के लिए। तो बहुत ज्यादा समस्या आई। ये प्रॉब्लम्स है पार्टीशन की, ठीक है। तीसरी समस्या ये हुई कि हर मुस्लिम नहीं चाहता था पाकिस्तान में रहना। भाई ऐसा नहीं था कि हर एक मुसलमान पाकिस्तान में रहना चाहता था। अगर ऐसा होता तो आज इंडिया में सिर्फ हिंदू रहते, मुस्लिम आपको दिखते ही नहीं। बट ऐसा था क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं था भाई। बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान में भी, ऐसा तो है नहीं कि पाकिस्तान में हिंदू नहीं है, वहां भी हिंदू हैं। तो हो सकता है कि उनमें से भी कुछ ऐसे हिंदू हों जो इंडिया नहीं आना चाहते हो, जो अपना एरिया छोड़ के नहीं जाना चाहते थे और वहीं रह गए, ठीक है। तो फिर ये बहुत बड़ी एक समस्या आ गई कि ऐसे लोगों का क्या करें? कुछ नहीं, जबरदस्ती उन्हें उस एरिया में रहा थोपा गया उनके ऊपर। जैसे कि खान अब्दुल गफ्फार खान थे, जिन्हें फ्रंटायर गांधी के नाम से जाना जाता है। वो नहीं चाहते थे कि नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटायर प्रोविंस यानी कि एनडब्ल्यूएफपी पाकिस्तान का हिस्सा बने, बट उनकी कौन सुनता, किसी ने नहीं सुनी। तो मजबूरी में लोग जो है फिर रहने लग गए और धीरे धीरे फिर वहीं के होके रह गए, ठीक है। और चौथी समस्या थी माइनॉरिटीज की। अब इंडिया में जो मुस्लिम रह गए और पाकिस्तान में जो हिंदू रह गए, उनको डर लगने लग गया कि भाई यहां पे तो हमें मार काट देंगे। भैया वो ऐसा दौर था, आप इमेजिन नहीं कर सकते, आप इमेजिन नहीं कर सकते। अगर पाकिस्तान में कोई हिंदू दिख जाता तो मुस्लिम उसको छोड़ नहीं रहे थे, और सेम हाल इधर था। तो माइनॉरिटीज की समस्या, माइनॉरिटीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं पार्टीशन के दौरान आई। और दोस्तों 1947 से लेके 1950, ये जो तीन साल तक ये जो भी चीजें चली पार्टीशन की, कई लाख लोगों की उसमें डेथ हुई, ठीक है। तो ये चीज आपको यहां पे ध्यान रखनी है। अगर आपसे कोई पूछता है कि what were the four problems of partition, ठीक है, तो ये चार मेजर समस्या थी कि भाई हर एक मुस्लिम जो है वो नहीं रहना चाहता था पाकिस्तान में, और हर एक हिंदू भी जो था पाकिस्तान में वो रातों रात इंडिया शिफ्ट नहीं हो सकता था, तो फिर वो मजबूरी में वहीं रह गए और उस चक्कर में जो है वो माइनॉरिटी बन के रह गए और आगे जाके उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ा, ठीक है। तो these are the four problems of partition. तो बेसिकली आज हमने ये डिस्कस किया है कि क्या तीन चैलेंजेस थे जो 1947 में इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद हमारे डिसीजन मेकिंग पावर वाले जो नेता थे उनके सामने आए। तो तीन चैलेंजेस थे। सबसे पहला था देश को यूनाइटेड रखना, ठीक है, देश बिखर ना जाए। दूसरा चैलेंज था डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करना। आज जो हम बहुत इजीली देखते हैं इलेक्शंस हो जाते हैं।
है ना। स्टार्ट कैसे हुआ होगा सोचो, 1950 1951 में जब पहली बार इलेक्शन हुआ तब कितनी समस्याएं आई, समस्याएं आई होंगी, जब इलेक्शन कमीशन ही नया नया बना था, लोगों के नाम वोटर मतलब वोटर आईडी और ये सारी चीजें तो बहुत दूर की बात है। उस समय लोगों को ये बोलना, ये बता पाना कि वोट करना है, यही बहुत बड़ी बात होती थी। इस तरीके की अनपढ़ता देश में थी, इलिटरेसी देश में थी। तो ये सारे चैलेंजेस को धीरे धीरे सॉर्ट करते हुए आज का जो हमारा भारत है वो हम देख पाते हैं, ठीक है। तो आज का ये सेशन हम यहीं पे करेंगे एंड। और बेसिकली यहाँ पे महात्मा गांधी ने जो ये लाइन बोली थी कि भाई कल हम आजाद जरूर हो रहे होंगे अंग्रेजों से, अंग्रेजों की स्लेवरी से, एक तरफ खुशियां होंगी कि देश आजाद हो रहा है, लेकिन दूसरी तरफ मातम भी होगा कि देश टूट रहा है, पाकिस्तान बन रहा है। तो आजादी अपने साथ पार्टीशन लेके आई थी और हर कोई खुश नहीं था इस चीज से, ठीक है। तो दोस्तों आज का सेशन यही करते हैं समाप्त। उम्मीद करता हूं आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई भी डाउट्स हैं किसी भी तरीके के, कमेंट सेक्शन आपके सामने है, फटाफट कमेंट करो, नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। Thank you.